Jammu Kashmir में चुनाव है, आतंकियों को तनाव है। आज क्यों इस बात का जिक्र कर रहा हूं मैं, आज इस बात का जिक्र मैं क्यों कर रहा हूं और क्यों जम्मू कश्मीर के चुनाव की बात कर रहा हूं, पूरी खबर विस्तार से जानना चाहते हैं तो देख लीजिएगा इस खबर को, क्योंकि 10 साल बाद चुनाव होना है। जम्मू कश्मीर में चुनाव हो रहे हैं। ठीक एक हफ्ते बाद यानी 18 सितंबर को 10 साल बाद जम्मू कश्मीर में सरकार बनाने के लिए वोटिंग होगी। जम्मू कश्मीर का नाम आते ही आपके दिमाग में क्या आता है? आतंक, दहशतगर्द, खौफ, डर। लेकिन मोदी सरकार के 370 वाले ऐतिहासिक फैसले ने एक नए कश्मीर को बनाया है, एक नए कश्मीर का जन्म हुआ है। कश्मीर में क्या माहौल है, पहले ये रिपोर्ट देख लीजिए, फिर आगे बात करेंगे। दिखाइए।
अगर 3 फैसले के बाद भी बीजेपी ने हार नहीं मानी तो क्या हम एक फैसले के बाद हार मानेंगे?
370 खत्म करने के बाद मसला और ज्यादा पेचीदा हो गया है।
कश्मीर के दिल में आपने जख्म ही जख्म भरे हैं 2019।
स्टेट को यूनियन टेरिटरी बनाते हैं तो अधिकारों को छीना जाता है और आपके साथ जम्मू कश्मीर के साथ ये अन्याय हुआ है।
नरेंद्र मोदी ने 5 अगस्त 2019 को जो भी फैसले लिए वो हमें हरगिज मंजूर नहीं है।
धारा 370 अब पास्ट है, इतिहास बन चुकी है, इसको कोई वापस नहीं ला सकता।
जीत गई बे जीत गई।
समझ गए मामला, पूरा चुनाव 370 के आसपास ही होने वाला है भाई। कश्मीर के चुनाव में राज्य, केंद्र शासित प्रदेश और 370 की ही गूंज है। 10 साल बाद हो रहा ये चुनाव हर पार्टी के लिए खास है, खासकर वो पार्टियां जिनकी पहचान ही जम्मू कश्मीर से है, जैसे महबूबा मुफ्ती की पीडीपी, फारूक अब्दुल्ला की नेशनल कॉन्फ्रेंस। इस चुनाव में चाहे पीडीपी हो जो खुला समर्थन देने के लिए कांग्रेस और एनसी को तैयार है, या फिर एनसी हो जो कांग्रेस के साथ जाने के लिए तैयार है। इस बार के चुनाव में गठबंधन की राजनीति और इसके प्रभाव पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। सब एकजुट होकर किसी भी तरह से विपक्ष बीजेपी को हराना चाहता है, एकजुट होकर सारे लोग। और इस गठबंधन की जरूरत क्यों पड़ी है यह भी जान लीजिए, सब कुछ विस्तार से आपको बता देता हूं। साल 2014 में जब चुनाव हुआ तो कुल सीटें 87 थी। कितनी थी? 87 थी, जिसमें जम्मू रीजन में 37 सीटें थी, कश्मीर रीजन में 46 सीटें थी और लद्दाख में कुल 4 सीटें थी। सब कुछ आपको दिखा रहा हूं, ग्राफिक्स के जरिए देख लीजिए। आप ऐसा महसूस करेंगे कि आप खुद कश्मीर में हैं। जब जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बना और लद्दाख भी अलग होकर केंद्र शासित प्रदेश बन गया, जिसके बाद परिसीमन कराया गया, तो इस बार के चुनाव में कुल सीटें 90 हैं, जितनी छत्तीसगढ़ में। जम्मू रीजन और कश्मीर रीजन में 7 सीटें बढ़ाई गई हैं, जिसमें 6 सीट जम्मू रीजन में बढ़ाकर अब जम्मू में 43 सीट हो गई हैं और एक सीट कश्मीर रीजन में बढ़ा तो 47 सीट हो गई है। इस आंकड़े को देखिए, जम्मू रीजन में बीजेपी और राष्ट्रीय पार्टियां मजबूत हैं, जबकि कश्मीर में क्षेत्रीय पार्टियां मजबूत हैं, क्षेत्रीय पार्टियां मजबूत हैं। ऐसे में विपक्ष के लिए बीजेपी इस चुनाव में बड़ी चुनौती बन गई है और यही वजह है कि विपक्ष की पार्टियां एक साथ आ गई हैं। आप समझ गए पूरा गुड़ा गणित। एक तरफ राजनीतिक पार्टियां चुनावी रंग में रंगी हुई हैं, तो वहीं दूसरी तरफ इस रंग में भंग डालने के लिए आतंकी अपनी साजिश में लगे हुए हैं कि किसी तरह कश्मीर में चुनाव शांति से ना हो जाए। आतंकी भी अपनी प्लानिंग बना रहे हैं। घाटी को फिर से दहलाने की बड़ी आतंकी साजिश को हमारे सुरक्षा बलों ने क्या कर दिया है, नाकाम कर दिया है। आतंकी तैयारी कर रहे थे कि कश्मीर में चुनाव होगा तो बम फोड़ेंगे, नुकसान पहुंचाएंगे, लेकिन सुरक्षा बलों ने क्या कर दिया है, उनकी प्लानिंग को नाकाम कर दिया है। विधानसभा चुनाव के दौरान गड़बड़ी फैलाने की साजिश थी। आतंकी जनता के मन में डर पैदा करने की साजिश रच रहे थे, लेकिन हमारे सुरक्षा बलों ने आतंकियों के मंसूबे को नाकाम करते हुए बड़े पैमाने पर हथियार और गोला बारूद क्या किया है, जब्त कर लिया है। भाई साहब, जब्त कर लिया है। और इतनी बड़ी संख्या में हथियार मिले कहां से हैं जानते हैं? देखिए पेड़ के नीचे जड़ में आतंकियों ने अपना ठिकाना बनाया था। देख रहे हैं विजुअल, देखिए मेरे अगल बगल आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है। यहीं पर भारी संख्या में आतंकियों ने हथियार छिपाए थे। आतंकियों ने हथियार और गोला बारूद 10 फीट की गहराई में छिपाया था। सोचिए कितनी बड़ी साजिश रच रहे थे। हमारे सुरक्षा बलों को सलाम है कि इनकी करतूत को नाकाम कर दिया है। एक हफ्ते से भी कम समय है, इसलिए कश्मीर चुनाव की बात करना जरूरी था, क्योंकि अब पूरे देश से पत्रकार भी कश्मीर पहुंचने लगे हैं। क्या करने? कश्मीर के चुनाव को आपको दिखाने के लिए। इसलिए मैं कह रहा था कि जम्मू कश्मीर में चुनाव है और आतंकियों में तनाव है।